है फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल इस वीडियो में हम देखने वाले लेटेस्ट एंड डिफरेंट स्टायल के ब्लाउस के नेकी डिजाइंग्स अभी फैस्टिव सीजन चल रहा है जैसे कि अभी दशेरा आएगा फिर करवा चौत और दिवाली भी आएगी तो अब सभी ने ब्लाउस सिलाने की तैयारी शुरू कर दी होगी हम सभी लेडीस साड़ी लेते वक्क बहुत ही सिलیک्टे पीस लेते हैं लेकिन उसका ब्लाउस सिलाते वक्क सिम्पल सा ब्लाउस सिलाते हैं तो उसकी वज़े से साड़ी का लोग अच्छा नहीं आता सो हमने हमारे साड़ी के ब्लाउस को एक डिजानर पैटन में बनवाना चाहिए ताकि हमारे साड़ी और भी जदा अच्छी दिखे सो इस वीडियो में मैंने बहुत ही अलग-अलग तरह के ब्लाउस की डिजाइन्स आपके साथ शेयर किये है सो आपको अपना ब्लाउस दिलाने के लिए एक आइडिया मिल जाए इस वीडियो में मैंने बहुत सारे अलग-अलग नेक की डिजाइन्स बताया है आपको इन में से कौन सा नेक का डिजाइन्स या ब्लाउस का पैटन अच्छा लगा वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना और आप अपने लिए इस में से कौन सा पैटन ट्राइ करना चातो ये भी मुझे कमेंट करके बताना और दोस्ता अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ and फैमिले के साथ शेर भी कर देना अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब भी कर देना और साथ में दिया हूँ आप बेल आइकोन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियो उसका नोटिफेकेशन आपको मिलता रहे है इस वीडियो में सभी प्रकार के ब्लाउजे से जैसे कि सिल्क के हैं कॉटन के हैं या फिर नेट के भी है अगर आपको बैकलेस ब्लाउ और यह बो डिजाइन वाला पैटन तो बहुत ही ट्रेंडिंग में आप किसी भी साड़ी के साथ किसी भी फैबरिक के साथ इसे बनवा सकते हो इसमें अगर आप फील नेक रखोगे और उसको वह लगाओगे तो यह काफी अच्छा लिखेगा इसकी स्लिव्ज है वह रफल बनाई हुई है आप इसे किसी भी फैबरिक के साथ बना सकते चाहे वह सिर्प का हो नेट का हो यह शिफोन या जॉर्जट का हो यह काफी अच्छा लिखता है आप ऐसे लहंगे के बलाव उसको भी स्टाइलिश बना सकते हैं तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट पैटन्स मैंन प्रहीं आपने में प्रहण करें. झाल झाल